आर्पी भारत केवल ख़गरें और कुछ नमस्काल में पुनज़ी आर्पी भारत में आपका स्कॉर्ड करते हूँ आए नसरा आते हांचे किसी खास ख़गर जारकंड के गुम्ला जला के लाइडी थाना चेतर के डेरंगडी गाओं में चार लोगों की हत्या कर दी गई मृतकों में पती पत्नी सगेता ग्यात यूवक शामिल गए गटना के पीछे की वज़ा अवैद संबंद का मामला सामने आया है इदर गटना की जानकारी मिलने के बाद जले के एस पी गटना स्थल पर पहुँचकर मामले की तफ्तीश में जोड़ गए है जले के एस पी हरदी पी जनारदन में बताया की गटना की जानकारी मिलने के बाद गटना स्थल पर पहुँचे है हत्या कांड के पीछे अब तक जो तथे सामने आये हैं उसमें अवैद संबंद का मामला उबर कर निकला गए उन्होंने कहा कि मरतक पती पतनी के परजनों से पूछ ताच में है पता चला है कि इस गटना में मारे गए निलम कुजोर का गाउं के दूसरे यूवक से अवैद संबंद था जिसके कारण उसने अपने प्रेमी को बिला कर अपने पती मर्यानुस कुजोर की बीती रात हत्या करा दी जब इस गटना को अंजाम दिया जारगा था उस समय जब शोरगुल हुआ तो आसपास के लोगों ने शोरगुल सुना इसके बाद लोगों की भीड एकहटी हो गई और फिर गाओं के बाहर से आए दो यूवकों को ग्रामीडो ने पकड़ लिया और फिर महिला समेत दोनों यूवकों की ग्रामीडों ने हत्या करती उन्होंने कहा कि इस पूरे मामली की तफ्तीश की जा रही है कि मर्यानुस कुजोर सगित महिला और दो अन्य यूवकों के हत्या किन परिस्तियों में की गई है ग्रामिरों के द्वारा बताया गया कि मरतक मर्यानुस को जोर गुरुकुल गुमला से राजमिस्त्री सीख कर पूरे में राजमिस्त्री का काम करता था अभी लॉग्डाउन होने के कारण अपने गाउं आया हुआ था उसके तीन पुत्र हैं जिसमें दो बेटे एक मासूम बेटी है बताया जा रहा है कि मर्यानुस की पत्नी का रॉंग नंबर लग गया और दोनों में एक दूसरे से प्रेम प्रसंग हो गया तब ही से उनका प्र मामीर महिला की माने तो तीन बच्चों के रहते हुए दूसरे से संबंद बना रगा था गाउं वालों के लिए शर्म की बात थी जिसको लेकर गाउं वालों ने मिलकर दो प्रेमी और नीलम की हत्या कर दी वहीं घटना स्तल पर पहुंचे डियस पी ने बताया कि मामला प्र गौन बात रूम में सो है इसन उसके बाद थैठे तो जैसे खोल गंद दूसे उसके बाद में कर तो हम जबाद destiny की घटना को मिल मारे है क्यों मारें की मैरा बहाएंगा has i can probably कुछुच अफैर चल रहा था अफैर चल रहा था जब ये लड़का लोग के साथ था इस पर प्योंगा देख लिया है यह बेसिकली लीगल रिलेशन के कारण होने का संभावना है इसमें मरियानिस कुजूर करके विक्ति को बाहर से आया हुआ दो लड़का मारा यही इनका रिलेटिव जब देखा और लोगों को शक्क हुआ उनका पत्नी बुला है उनलोगों को उसी सेख पर इनका रिलेटिव लोग वह दो लड़का लोगों को रतका है वोड़ी हम लोग अपना कभजया पर ले लिया है पॉस्ट मॉटम कर रहा है अभी हम लोग एफयार रेजिस्टर करेंगे आगे करने के कोशिश कर रहा है चार लोगों की हत्या हो गई है इसमें की बताया जा रहा है ग्रामिनों की द्वारा की है जिसका किसी अन्य गड़के के साथ या किसी तरह से उसकी हथ्या कर दिये इसी बीच में जब वह मार रहे तो हला किया तो गावाले जूटके लगता है कि लोग पीट-पीट का इन लोग की हथ्या कर दी इस अनुसंधान कर रहे हैं और कुछ लोग चिन्नित हुए हैं और पिलीस और उनसे पूछताज करेगी और अविरतर अनुसंधान तरके जो भी दोसी वैक्ति उनकी गिरफ्तारी तुरित की जाएगी अभी तक ग्रामिनों के दौरा जिसे तरह प्रत प्रतंदर्स्ट्या बताया गया है कि यह उस प्रकार की प्रकरन में हमेशा सनलीप रहती तो उसी का विरोध किया गया और उसी में नत्राठेक की गई है किसे मतारे हैं जिसे वह औरत का लफड़ा था दो थी लड़कों के साथ में असलिए वो अपना पती के साथ नहीं बनता था तो वह अपना पती को मरवाने के लिए अपना ये लंडा लोंग को बुलाई फिर मरवाई गलाल दवापे फिर देर सामने उन्हें लड़का लोग सोते हैं लोग आवाज लगाया ना तो भी समय में लोग फटा-फट आये और गाउवालों को हंगामा किया उसके बाद हम सब गाउवाले आये और वो लड़का लोग भागने की कुछिस कर रहा था लड़का लोग को भी अपापे सब गाम अले खकर लोग को भी मारे आरो वो रहा था जाए अजिक अर।